नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Magnet Brains में। मेरा नाम वेदांत है और मैं हूं आप सभी का इंग्लिश एजुकेटर। तो आज से हम स्टार्ट करने वाले हैं class 11th English Bihar board की बुक rainbow की प्रोज का chapter number 1 animals in prison, जिसको लिखा है, जो कि एक ऑटोबायोग्राफी का पार्ट है जवाहरलाल नेहरू की। तो animals in prison की हम चैप्टर वाइज एक्सप्लेनेशन करने वाले हैं। अब चैप्टर वाइज एक्सप्लेनेशन का मतलब हम लाइन बाय लाइन चैप्टर को समझेंगे और ये वीडियो पार्ट्स में डिवाइडेड है, तो आप बने रहिएगा पूरे चैप्टर का एक्सप्लेनेशन देखने के लिए। अब यहाँ पर सबसे पहले हम एक्सप्लेनेशन समझने से पहले एक बार टाइटल को देख लेते हैं। अब यहाँ दिया है एनिमल्स और यहाँ दिया है प्रिजन। अब आप सोच रहे होंगे कि यहाँ पे जब जवाहरलाल नेहरू प्रिजन में है तो ये एनिमल्स यहाँ कहाँ से आ गए। यहाँ पे एनिमल्स की बात यह है कि जो हमारे यहाँ आपने छिपकली को देखा होगा, सीलिंग्स पे रहती है, तो वैसे ही जब वो जेल में थे तो वो बहुत सारे जानवरों से घिरे हुए थे देहरादून में। तो उस समय जो इंटरेक्शन हुआ, उनसे मिले, उनको देखा, जो ऑब्जर्व किया, वो उन्होंने यहाँ पर मेंशन किया है। ठीक है, तो चलिए चैप्टर वाइज एक्सप्लेनेशन चालू करते हैं। अब चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि एक बार हम ऑथर के बारे में समझ लें। तो ऑथर कौन है हमारे? जवाहरलाल नेहरू। ठीक है, अब Jawaharlal Nehru, India's first prime minister, was popular among the children as Chacha Nehru. अब देखिए, हम पहले जो बच्चे लोग हुआ करते थे, जैसे आज भी हम क्या करते हैं, जवाहरलाल नेहरू को चाचा नेहरू के ही नाम से जानते हैं, क्योंकि वो बच्चों से बहुत ज्यादा प्यार करते थे। और he was a man of rare sensitivity. अब रेयर सेंसिटिविटी का मतलब क्या होता है? वो एक ऐसे व्यक्ति थे जिनकी एक खासियत थी कि वो बहुत ज़्यादा ओपन थे, खुलकर लोगों के पास बातचीत करते थे, उनसे सलाह करते थे। दुर्लभ संवेदनशीलता, अब यहाँ लगा है दुर्लभ, लाइक बहुत कम लोग होते हैं जिनमें ये संवेदनशीलता होती है, तो इसीलिए यहाँ वर्ड यूज हुआ है दुर्लभ। और संवेदनशीलता का मतलब जो बहुत ज़्यादा ओपन होते हैं इमोशनली, लोगों से बातचीत करते हैं, उनको समझने का प्रयास करते हैं, तो वैसे ही थे हमारे चाचा नेहरू। He was um, educated at Harrow and Cambridge University. He became a barrister after studying natural science and law and returned to India in 1921. अब देखिए उन्होंने कहाँ से पढ़ाई की, उन्होंने हैरो कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से पढ़ाई की है और वो बैरिस्टर बने। बैरिस्टर का मतलब एडवोकेट से, लॉ वगैरह उन्होंने किया और उन्होंने नेचुरल साइंस की पढ़ाई की। और साथ ही वो कब आए भारत में? 1921 में वो भारत लौटे।
चलिए, Deeply influenced by Mahatma Gandhi, he joined Indian politics and soon emerged as a leader of country's youth. अब देखिए, जिस समय अपने जवाहरलाल नेहरू थे उसी समय महात्मा गांधी भी थे, और आप सभी जानते हैं कि महात्मा गांधी का कितना बड़ा रोल है इंडिपेंडेंस में, हमारे भारत की आज़ादी में। बिना बापू के याद किए हम हमारी फ्रीडम फाइटर या फ्रीडम लोगों को बिल्कुल भी समझ नहीं सकते। उनका रोल हमारे नेशन में बहुत बड़ा है। तो यहाँ पे वो बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस हुए महात्मा गांधी से। क्यों? क्योंकि अहिंसा परमो धर्म, ठीक है। तो यहाँ पे महात्मा गांधी से इन्फ्लुएंस हुए। उन्होंने क्या करा, जब वो भारत आए 1920 में, 21 में, तो इनने इंडियन पॉलिटिक्स को ज्वाइन किया, ठीक है, और वो इमर्ज हुए। इमर्ज का मतलब होता है उभरना, ठीक है। वो उभरते हैं as a leader of the country's youth. अब यूथ का मतलब होता है जवान लोग, यानी वो लोग जो अभी 25, 26 से लेके 32 तक हैं, जो जवान हैं, जो देश के लिए कुछ करना चाहते हैं, उन लोगों के लिए वो एक लीडर के तौर पे आगे आए। However, he was not a mere politician, he was also a dreamer, idealist, humanist and artist in words as well. अब देखिए, यहां पर हम देखते हैं कि जवाहरलाल नेहरू सिर्फ पॉलिटिशियन ही नहीं थे, ठीक है, इसके अलावा भी बहुत सारे काम उन्होंने किए हैं, बहुत सारी चीजों से वो जुड़े हुए थे। तो यहां पर वो थे एक आइडियलिस्ट। अब आइडियलिस्ट का मतलब क्या होता है? आदर्शवादी। हर एक आदमी के अपने आदर्श होते हैं, ठीक है, तो अपने आदर्शों में जो चलता है उस व्यक्ति को हम कहते हैं आइडियलिस्ट, और वो थे ह्यूमनिस्ट। अब ह्यूमनिस्ट क्या होता है देखते हैं। ह्यूमनिज्म, अब यहां पे जो ह्यूमनिस्ट की प्रैक्टिस होती है ये, और ये ह्यूमनिज्म से आया है। अब ह्यूमनिज्म को हम समझते हैं। A rational outlook or system of thought attaching prime importance to human rather than divine or supernatural matters. अब यहाँ पर कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो सुपरनैचुरल चीज़ों को हम देखते हैं। अब सुपरनैचुरल चीज़ों में क्या होता है, देख, जैसे कि आप देखें भूत प्रेत हो गए, ये सब हो गया, लाइक इन सब चीज़ों पे ह्यूमनिज्म विश्वास नहीं करता। ये विश्वास करता है एग्जैक्ट चीज़ों पे, ये विश्वास करता है ह्यूमन पे, उनकी वर्क पे, जो प्रैक्टिकल ओरिएंटेशन है उस पे। तो बेसिकली ये एक ह्यूमनिस्ट थे, इस, इस आइडियोलॉजी का वो प्रैक्टिस करते थे और साथ ही वे आर्टिस्ट थे एज वेल। अब देखिए आर्टिस्ट में बहुत कुछ इंक्लूड होता है, वो लेखक थे। आज हम उनकी ऑटोबायोग्राफी पढ़ने वाले हैं।
अब चलिए हम देखते हैं उनके कौन-कौन से वर्क थे जो बहुत बहुत फेमस हैं। His work, an autobiography, The Discovery of India, Glimpse of World India and Letters from a Father to His Daughter are remarkable. अब रिमार्केबल का मतलब असाधारण और आश्चर्यजनक। For a rare vigor and beauty, they establish him as a master of English prose. अब इनके फेमस वर्क हैं जैसे एन ऑटोबायोग्राफी। अब यहीं से जो चैप्टर लिया गया है वो उनकी एन ऑटोबायोग्राफी से ही लिया गया है, उसी का एक छोटा सा पार्ट है जिसको हम लाइन बाय लाइन एक्सप्लेन करेंगे। द डिस्कवरी ऑफ इंडिया, अब इंडिया को किस तरह डिस्कवर किया, इस पे तो आप एक प्रॉपर चैनल देख सकते हैं, इसका जो अवेलेबल है, बहुत पुराने समय में दूरदर्शन में इसकी प्रसारण हुआ था, जहां पे पूरा उन्होंने भारत के बारे में बताया था, जिसके लिए उन्होंने किताब लिखी, वर्ल्ड हिस्ट्री की एक झलक, letters from father to his daughter, ठीक है। तो ये इनके फेमस वर्क हैं और जो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है। एग्जाम्स में इनमें से ही एमसीक्यूज बनते हैं, ठीक है। Are remarkable for a rare vigour and beauty. अब विगर का मतलब होता है स्ट्रेंथ। अब यहां हम विगर वर्ड का उपयोग क्यों कर रहे हैं, what is the reason behind it, why we are using the word vigour. देखिए क्या होता है, जो वर्क होता है, आप जब भी किसी के वर्क को पढ़ते हैं या समझते हैं तो क्या होता है, एक स्ट्रेंथ मिलती है आदमी को, मिलेगी, स्वाभाविक है, क्योंकि उस काम में इतनी शक्ति होती है, इतना अनुभव होता है जो आदमी को शक्ति प्रदान करता है और भी चीजों को करने के लिए, उनको इन्फ्लुएंस करता है। इसलिए यहाँ पे इस वर्ड का हमने यूज किया है। They establish him as a master of English prose, और इसीलिए उनको हम कहते हैं कि वो मास्टर बन जाते हैं इंग्लिश प्रोज के। अब प्रोज तो आपको पता है, प्रोज में ऑटोबायोग्राफी आती है, हमारा लेटर आता है, साथ ही साथ हमारे जो एसेज हैं वो सब भी प्रोज में आते हैं। तो अब आपको एक डिफरेंस पता है प्रोज में और आपको पता है क्या होती है पोएट्री और प्रोज। चलिए, While in prison before independence, he read book, observed nature, dreamt at times. अब जब वो प्रिजन में थे, यानी जेल में थे, जब इंडिपेंडेंस होना था, इंडिया जब आज़ाद नहीं हुआ था हमारा भारत। अब देखिए हमारे जवाहरलाल नेहरू जो हैं वो भी जेल जाया करते थे, क्योंकि इतने सारे आंदोलन होते थे और भारत को, अपने भारत माता को जो कि हमको बचाना था अंधकार से, ब्रिटिशर्स से, तो ये लोग क्या करते थे, बार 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 ब्रिटिशर्स से लड़ाई झगड़ा करते थे और इसके चलते क्या होता था, उनकी नाक में दम कर देते तो ब्रिटिशर्स करते थे क्या, उनको जेल में रख देते थे। लेकिन जैसे कि आप सभी जानते हैं, महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, ये लोग इतनी बड़ी हस्तियां थी कि इनको डायरेक्ट जेल में डालना बहुत कठिन था, लेकिन तब भी वो लोग जेल जाते थे, खुशी-खुशी जाते थे अपने भारत माता के लिए। तो जब वो जेल गए, उसके पहले जब जेल इंडिपेंडेंस के पहले जब वो जेल गए, तो ही रेड बुक्स, ऑब्जर्व नेचर, उन्होंने बहुत सारी किताबें पढ़ी। उनको किताबें पढ़ने का इजाज़त थी प्रिजन में, उनकी इज्जत की जाती थी, उनको किताबें दी जाती थी, साथ ही साथ उनको वहाँ पे बैठ के वो नेचर को ऑब्जर्व भी करते थे, किताबों के द्वारा पढ़ते थे। Dreamt at times and wrote in its powerful and poetic style about all that he thought and felt. जो कुछ भी वो ऑब्जर्व करते थे, जो कुछ भी वो समझते थे, जो भी वो अपने मन में रखते थे, उन सबको वो बैठे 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 लिखते जाते थे और उकेरते जाते थे। और आज हम उन्हीं चीजों को पढ़ रहे हैं और समझ रहे हैं। His elegant poetical prose is best captured in his autobiography. अब ये पोएटिकल प्रोज क्या होता है, पोएटिकल प्रोज से हम क्या समझते हैं और यहाँ पर एलिगेंट वर्ड का मीनिंग क्या है। देखिए, एलिगेंट का मतलब हैविंग अ गुड और अट्रैक्टिव स्टाइल। अगर आप कोई भी चीज पढ़ते हो या कोई भी चीज देखते हो, अगर वो अट्रैक्टिव नहीं होगी तो आप क्या उसको पसंद करोगे? नहीं। तो इनकी कुछ ऐसे वर्क्स हैं, प्रोज हैं जो पोएटिकल हैं, जहां आपको एक खिंचाव सा देखने को मिलता है, जो कि उनकी ऑटोबायोग्राफी में आपको इजीली समझ में आएगा। कहीं-कहीं आप देखेंगे कि ऑटोबायोग्राफी में उन्होंने पोम्स भी लिखी हैं प्रोज के साथ, जो कि हम इस चैप्टर में या पार्ट वन या पार्ट टू में कवर करेंगे। The following extract comma taken from an autobiography reveals Nehru's love for nature. अब देखिए, ये भी विलियम वर्ड्सवर्थ ही बन रहे हैं। लाइक रियलिटी तो ये है कि कोई भी ऐसा नहीं है जो नेचर से अलग हो पाएगा। और यहाँ पर जो हमारे जवाहरलाल नेहरू हैं, जो हमारे ऑथर हैं, वो भी नेचर के प्रति बहुत ज्यादा संवेदनशील हैं। तो यहाँ संवेदनशीलता, खुलापन जो है वो किसके रिगार्डिंग है? नेचर के प्रति है। इसीलिए उनको कहते हैं कि उनके पास एक रेयर सेंसिटिविटी है। It is remarkable how he derives pleasure from watching different animals and gives respect even to the tiniest animal. देखिए, ये बहुत बड़ी बात होती है। आज के समय आप लोगों को इज्जत दोगे तो लोग आपको इज्जत देंगे, लेकिन हम ह्यूमन बीइंग होते हुए भी क्या कर रहे हैं? हम ह्यूमन बीइंग होते हुए भी अगर अपने जानवरों को भी इज्जत देते तो कितनी बड़ी बात है। इसीलिए कहीं ना कहीं ये एक बहुत ही प्रैक्टिकल ओरिएंटेड व्यक्ति रहे, ह्यूमनिस्ट रहे। और सबसे बड़ी चीज तो ये है कि डिराइव्स प्लेजर। डिराइव्स का मतलब क्या होता है? To get something from something, किसी चीज से किसी चीज को पाना, डिराइव करना। हाँ? आप जानते होंगे आप फॉर्मूला डिराइव करते हैं कैसे करके, एक्स प्लस वाई करके। तो बेसिकली यहाँ पे वो डिराइव करते हैं प्लेजर, लेते हैं प्लेजर। कहाँ से लेते हैं? अलग-अलग जानवरों को देखकर। जब अपन चैप्टर का एक्सप्लेनेशन करेंगे तो हमें आइडिया लग जाएगा कि वो कैसे डिराइव करते हैं प्लेजर को।
और वो रिस्पेक्ट देते हैं एनिमल्स को। The piece is a wonderful example of live and let live. अरे भाई, जीना है और जीने दो, सही है ना? आप भी जियो, सामने वाले को भी जीने दो। जानवर भी तो हमारी जिंदगी के हिस्सा है, ये प्रकृति भी तो हमारी है, तो क्यों ना हम अपनी प्रकृति को ही इतना अच्छा बनाएं ताकि हम अच्छे से रह सके। हर एक जानवर, चाहे वो एक कॉकरोच ही क्यों ना हो, चाहे वो एक छिपकली क्यों ना हो, हर एक चीज जो भगवान ने बनाई है वो अत्यंत अनमोल है और इसीलिए ये इंपॉर्टेंट है कि हम उनकी रिस्पेक्ट करें। और ये चीज जवाहरलाल नेहरू जी से स्पष्ट तौर पर देखी जा सकती है उनके वर्क में। अब आते हैं हम चैप्टर एक्सप्लेनेशन में, ठीक है। अब हमने ऑथर के बारे में जान लिया, ऑथर के बारे में समझ लिया और ये भी पता किया कि वो कैसे लोगों को फैसिनेट करते हैं। और अब हम आएंगे चैप्टर एक्सप्लेनेशन में लाइन बाय लाइन। अगर आपको कोई डाउट हो इसके रिगार्डिंग तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, वहां पे आपको जरूर हम आंसर प्रोवाइड करेंगे। Chapter explanation. For 14 and a half month, I lived in my little cell or room in the Dehradun Gaol. अब यहां पर देखिए, जब भी हम इंग्लिश की बात करते हैं, लिटरेचर की बात करते हैं, तो सबसे इंपॉर्टेंट होता है कॉन्टेक्स्ट या प्लेस, कहां पे ये घटना घट रही है। अब यहाँ पे जो जवाहरलाल नेहरू हैं वो कहां पर हैं? वो देहरादून में है और देहरादून की एक जेल में है। गाउल जो है वो एक जेल का वर्ड के लिए प्रयुक्त किया गया है और वहां उनको एक छोटा सा रूम दिया गया है। अब देखिए, साढ़े चौदह महीने तक वो कहां रहते हैं? देहरादून में रहते हैं, वहां की जेल में रहते हैं, एक छोटे से कमरे में रहते हैं। अब कमरा और रूम एक ही होता है बेसिकली, लेकिन अगर हम सेल वर्ड का यूज कर रहे हैं, खास के अगर सेल का यूज हो रहा है तो समझिए वो जेल के लेकर ही किया गया है। I was almost a part of it and I begin to feel as I was almost a part of it. यानी ऐसा हुआ जब वो जेल में रहने रहने लग गए तो एक समय ऐसा आया इतने सालों में कि उनको लगा कि अब ये जेल तो मेरी ही हो गई है, उनको इतना लगाव हो गया। ठीक है, इन बातों को आप याद रखिएगा क्योंकि ये सब आपको क्वेश्चन आंसर्स में पूछा जाएगा और इसको भी हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। I was familiar, मतलब बहुत ज्यादा जान पहचान हो गई, समझ लिया है ना। I was familiar with every bit of it, मतलब चप्पे चप्पे से मेरे को वाकिफ हो गया मैं अब, है ना। अब देखिए, knew every mark and dent on the whitewashed walls and on the uneven floor and the ceiling with its moth-eaten rafters. अब पहले देखते हैं हम रैप्टर्स का मीनिंग समझते हैं, रैप्टर होता क्या है। देखिए, जैसे कि ये जेल है हमारी, ठीक है, और ये जेल है। अब देखिए ये बना है हमारा ऊपर का सीलिंग यहाँ पे, ऐसे सीलिंग होती है और ये ऊपर का हिस्सा है हाउस का, ठीक है, फॉर एन एग्जाम्पल। अब रेफ्टर क्या होता है, ये कुछ सपोर्टिंग डंडे होते हैं, लकड़ियां होती हैं जो क्या करती हैं, सीलिंग को सपोर्ट करती हैं, ठीक है। और पहले के समय में रेफ्टर्स बहुत होते थे जेलों में। तो यहाँ पे वो ये कहना चाह रहे हैं कि जब वो जेल में थे तो knew every mark and like इतने समय तक वो जेल में रहे, उन्होंने इतना ऑब्जर्व किया जेल में रहते हुए कि उनको एक एक निशान, एक एक डेंट की जानकारी हो गई। और यहाँ तक कि जेल वैसे तो पुताई करके कोई देता है नहीं, लेकिन वहाँ वाइट वॉश था ऑलरेडी जवाहरलाल नेहरू जी के लिए, ठीक है। तो वाइट वॉश्ड वॉल जो ऑलरेडी थी, फ्लोर्स जो थे वहाँ पे, सीलिंग जो थी वहां पे मॉथ ईटन रेफ्टर्स को भी उन्होंने बहुत अच्छे से ऑब्जर्व किया। अब मॉथ क्या होते हैं, बड़े बड़े पतंगे होते हैं, वो क्या करते हैं, निशान बना देते हैं, लकड़ी को छील देते हैं। तो उसी के बारे में यहाँ पर बताया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। In the little yard outside I greeted little tufts of grass and odd bits of stone and as old friends, as old friends. अब देखिए इन द लिटिल यार्ड, अब यहाँ पे यार्ड का मतलब क्या होता है, प्रांगण, है ना। आपने कंपाउंड देखा होगा जहां आप रहते हैं, एक प्रांगण होता है लंबा सा, ठीक है। तो वैसे ही जेल में भी एक प्रांगण है। Outside I greeted little tufts. अब टफ्ट्स, अब यहाँ पे इस एग्जैक्ट वर्ड का मीनिंग क्या है, देखिए इसका मीनिंग होता है घास आदि का गुच्छा। जैसे आप बाहर जाएंगे प्रांगण में तो आप ये ऑब्जर्व करेंगे कितनी सारी घासें होती हैं जो आजू बाजू उगी रहती हैं। जैसे कि उदाहरण के तौर पे आपका घर है, ठीक है, और यहाँ से आप निकले तो ये जितने हिस्सा जो प्रांगण का आता है यहाँ पे घास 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 होती है, ठीक है। तो जब आप चलते हैं तो क्या होता है, आप घासों को ऑब्जर्व करेंगे तो वही है आदि का गुच्छा, छोटी छोटी घासें जो गुच्छा बना के बन जाती हैं। और and odd bits of stone as old friends. अब उन घासों के आसपास छोटे छोटे स्टोन्स भी होते हैं, ठीक है। तो उन स्टोन्स के साथ भी उनकी क्या हो गई, दोस्ती हो गई। I was not alone in my cell. अब यहां पर वो ये कह रहे हैं कि हम अपने सेल में अकेले नहीं हैं। अब यहां पर वो अकेले क्यों नहीं, ऐसा क्या है सेल में, तो वही हम देखेंगे। For several colonies of wasp and hornets lived there. अब वहां पे क्या होता है, आपने भी अपने घर में ऑब्जर्व किया होगा, जब रात होती है तो कितने सारे पतंगे जो होते हैं लाइट के पास आके ना इकट्ठा हो जाते हैं, ठीक है। अब वैसे क्या होता है, घर के अंदर ही छोटी सी कॉलोनी बनाकर एक वास्प एंड हॉर्नेट्स जो हैं वो आ जाते थे प्रिजन में रात के समय, शाम होते हुए। तो क्या होता है, वो एक तरह के फ्लाइंग इंसेक्ट होते हैं। अब फ्लाइंग इंसेक्ट मतलब जो उड़ने वाले पतंगे होते हैं ना, जिनको आपने देखा होगा, जैसे सब्जी मंडी गए, वहां गए, कहीं भी, भी आप गए होंगे तो आप देखते होंगे कि छोटे छोटे उड़ते रहते हैं। तो वही यहाँ पे वास्प एंड हॉर्नेट्स की बात हो रही है।
And many lizards found at home behind the rafters. अब रेफ्टर्स में ऑलरेडी आपको बता चुका हूं, जो टिकास देते हैं। इमर्जिंग यानी उजागर होना, in the evening in search of prey. अब रात के समय क्या होता है, रात के समय जो लिजर्ड है, हमारी लिजर्ड, वो क्या करती है, रात के समय या शाम के समय अपने शिकार को खोजते हुए प्रिजन में घूमने लगती है। ठीक है, तो यहीं पे वो अकेले नहीं हैं, उनके साथ बहुत सारे कीड़े मकोड़े और छोटे जीव जंतु भी हैं। और अब आपको चैप्टर का जो टाइटल है एनिमल इन प्रिजन, वो क्लियर हो गया होगा कि वो यहाँ किन की बात कर रहे हैं। If thoughts and emotion leave their traces, traces का मतलब क्या होता है, छाप। अब फॉर एन एग्जाम्पल आप रेत पे चल रहे हैं, ठीक है, आप ऐसे चले चलते गए, तो चलते चलते क्या होता है, आप पीछे देखेंगे तो फुटप्रिंट्स रह जाते हैं या छाप छूट जाती है। तो कहीं ना कहीं वो ट्रेसेस को हम इस तरह कनेक्ट कर सकते हैं। तो क्या होता है, वो ये कह रहे हैं कि if thought and emotion leave their traces, अगर ऐसा होता कि रियलिटी में ये एग्जिस्ट करती, वैसे तो ये होती हैं, लेकिन उनको पर्सोनिफाई कर दे, ह्यूमन का फॉर्म दे दें, तो वो क्या होगा, वो भी कहीं ना कहीं अपने ट्रेसेस छोड़ जाएंगे, अपनी निशानियां छोड़ जाएंगी behind in the physical surroundings. अभी फिजिकल सराउंडिंग्स क्या है, जहां पर वो अवेलेबल हैं, जो कंपाउंड है वहां पर वो अवेलेबल है, तो वहां पे वो अपने निशानों को छोड़ देंगे। The very air of that cell must be thick with them. जो पूरा जो सेल है, जो पूरा कमरा है, वो पूरा का पूरा कमरा जो होगा उन यादों से भर जाएगा, एक मोटी परत जो होगी वहां पर लग जाएगी। And they must cling to every object in that little space. यानी वो एक छोटा सा कमरा है, लेकिन वहां पर क्या होगा, यादें इस तरह चिपक जाएंगी कि उनको कभी मिटाया ही नहीं जा सकता। अब यहाँ पे क्लिंग का मतलब क्या होता है, देखिए, to hold on tightly to somebody और समथिंग, किसी को बहुत टो-, बहुत टाइट पकड़ लेना। तो ये यादें क्या करेंगी, फिजिकल सराउंडिंग को एकदम टाइटली पकड़ लेंगी। चलिए अब हम पैराग्राफ चेंज करते हैं। अब आते हैं हम I had had better cell in other prison, ठीक है, but in Dehradun I had one privilege which was very precious to me. अब यहां पे जवाहरलाल नेहरू क्या कह रहे हैं, मेरे पास और भी बहुत सारी बेहतरीन छोटे-छोटे कमरे थे, But in Dehradun I had one privilege, वहाँ पर एक प्रिविलेज था, ठीक है। अब प्रिविलेज को आप कैसे समझेंगे, ये वर्ड क्या है? देखिए, हर शब्द में अपनी आत्मा होती है और उस शब्द को हमको समझना है। लिटरेचर, जब भी हम इंग्लिश की बात करते हैं तो ग्रामर ही नहीं, साथ ही साथ वोकेबलरी का रोल बहुत बड़ा होता है। और खास के या आपके, आपके hindi medium के हैं आप और ये bihar board की बुक है तो ये बहुत बढ़िया तरीके से यहाँ पर हर एक चीज आपके बुक में मेंशन है। अगर आपको इसके रिगार्डिंग कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। आई हैड वन प्रिविलेज, यानी अ स्पेशल राइट और advantage that only one person और ग्रुप वाज, मतलब उनके पास बस एक ही एडवांटेज था। आप देखते हो क्या था। The gaol proper was a very small one. अब ये जो पूरा का पूरा जो हमारा हिस्सा था, लाइक जो गाउल थी हमारी, जो कि हमारी जेल है, यहाँ पे जेल के लिए एक और वर्ड यूज किया गया है देहरादून में, देहरादून की जेल के लिए वो है गाउल, ठीक है। तो यहाँ पे उनके लिए एक अपॉर्चुनिटी थी, या कह सकते हैं एक छोटा सा प्रिविलेज था। वैसे तो वो सबके लिए ही था, उन्होंने अपने लिए उपयुक्त किया है, प्रयुक्त किया है इस वर्ड को। The gaol proper was a very small one, बहुत छोटी थी वो जेल। And we were kept in an old lockup outside the gaol walls, but within the gaol compound. अब ये लाइन थोड़ी सी, यहाँ सेंटेंस स्ट्रक्चर थोड़ा टफ है, कठिन है, कंपाउंड सेंटेंस का यूज किया गया है यहाँ पे, लाइक ऐसे सेंटेंस बनाया गया है ताकि वो आप उसको ईजिली समझ ना पाए, लेकिन ऐसा राइटर का कोई उद्देश्य है नहीं, लेकिन हमें इसको और अच्छे से समझना है क्योंकि हम कर रहे हैं लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन। हमें जेल की दीवारों के बाहर एक पुरानी हवालात में रखा गया। इसका मतलब यह है कि हमें जेल की दीवारों के बाहर एक पुरानी हवालात में रखा गया, लेकिन वह कहां था? वो हवालात के जेल परिसर के भीतर था, ठीक है। चलिए, this place was so small, ये जगह जो थी वो इतनी छोटी थी that there was no room to walk about it and so we were allowed. अब देखिए जेल क्या होती है, अब जेल में आपको मौज मस्ती करने के लिए थोड़ी भेजा जाता है कि वहां पर आप जाओगे आपके लिए टीवी लगा दी जाएगी और वहां पर आप बैठ के हर एक चीज इंजॉय करोगे। This is not called jail. Jail तो एक सजा के लिए होती है, कन्विक्ट्स यानी जो क्रिमिनल्स होते हैं उनको भेजा जाता है। अब हमारे जवाहरलाल नेहरू कोई क्रिमिनल थे नहीं, लेकिन अपने देशभक्ति के कारण वो जेल में गए, तो उनके लिए कोई स्पेशल चीज़ें थोड़ी रहेंगी वहां पर कि वहां पे उनके लिए हर एक चीज़ अवेलेबल हो जाए, नहीं। तो यहाँ पर वो लोग क्या करते थे कि वो जगह इतनी छोटी थी। अब देखिए इंसान तो हैं, आप उनको कैद करके तो रख नहीं सकते पिंजरे में, तो वो बाहर तो आएंगे। तो यहाँ पे उन लोगों को अलाउ था कि वो प्रिजन के बाहर आके थोड़ा बहुत वॉक करें।
तो there was no room to walk about in it, तो वहाँ पे कोई रूम तो था नहीं कि वॉक करें। So so we were allowed, allowed का मतलब होता है हमें इजाजत दी गई थी। अब वहाँ का जेलर होगा, उन्होंने कहा होगा कि आप लोग आइए, थोड़ा बहुत घूम लीजिए, ठीक है। तो मॉर्निंग एंड इवनिंग, अब शाम को और सुबह के समय, देखिए भ्रमण करना बहुत महत्वपूर्ण होता है। ऐसा नहीं है कि आपको जेल में कुछ भी नहीं कराते, बंद करके रखते हैं। जेल का एक उद्देश्य भी होता है। कुछ कुछ जगहों का जेल का उद्देश्य होगा। यदि आप किरण बेदी जी को पढ़ेंगे, उनकी ऑटोबायोग्राफीज को पढ़ेंगे, उनके ऊपर बायोग्राफीज जो भी लिखी गई हैं उनकी स्टडी करेंगे, तो आपको पता चलेगा कि जब वो जेल गई थी तो जब जेल के उनको एक जगह दी गई तो वहाँ पे उन्होंने लोगों को पढ़ाया भी था। तो एजुकेशन भी दी जाती है, लेकिन यहाँ पे हम इतना डीप में नहीं जाएँगे, जस्ट फॉर एक कनेक्टिविटी के लिए हमने इस चीज़ को कनेक्ट किया है यहाँ पे। To go out and walk up and down in front of gate, तो गेट तक जाते थे और वापस आ जाते थे, गेट तक जाते थे और वापस आ जाते थे। तो उसी बीच क्या होता था, गुच्छों से मिलते थे, छोटे छोटे कीड़ों से, मकोड़ों से, है ना, एनिमल्स से, जो भी वहाँ अवेलेबल होते थे, स्टोन से, तो उनके साथ उनकी दोस्ती भी हो गई। So walk up and down in the front of the gate a distance of about hundred yards, और वो ज़्यादा कुछ इतना लंबा चौड़ी जगह नहीं थी, हंड्रेड यार्ड्स यानी सौ गज तक की दूरी तक जाते थे और वापस लौट कर आ जाते थे। We remain in the gaol compound. अब ये कंपाउंड एक तरह का परिसर ही होता है। हमको क्या करते थे, गाउल कंपाउंड के आज आजू बाजू ही रखा जाता था, हम वहीं पर रहते थे, है ना, वहीं तक ही सीमित थे, कंफाइंड थे। But this coming outside the wall gave us a view of the mountain and the fields and a public road at some distance. अब देखिए, ऐसा नहीं है कि वो एकदम बंद कुठारी के अंदर उनको डाल दिया गया, काल कोठरी भगवान कृष्ण को जैसे कैद कर दिया गया था, कुछ भी ना आ, कुछ दिख रहा है, कुछ भी नहीं, ऐसा नहीं था। वो जेल ऐसी थी कि वहां पे वो आ जा सकते थे, कंपाउंड था वहां पे। But this coming outside the walls, अब जैसे वो वॉल्स के बाहर आते थे तो उनको क्या होता था, gave us a view of the mountain, तो वो लोग माउंटेन को भी देख पाते थे। अब आप सोच रहे होंगे कि एक जेल में जाने के बाद इतना आदमी सोच कैसे लेता है, इतना सब कुछ उन्होंने लिखा है। लाइक उन्होंने इस चीज को कोई इस तरह नहीं लिया कि मेरी जिंदगी की चुनौती है, उन्होंने तो जेल में भी जाके एंजॉय किया। और वो एंजॉय कैसे किया, वहां पर जाके लोगों को देखा, समझा, ऑब्जर्वेशन किया। तो यहां हम एक पॉइंट को देखेंगे इंग्लिश पढ़ते हुए, और वो है observation. See, observation plays a very very vital role in our life. तो वहां पे जितने भी बड़े दिग्गज लोग होते हैं वो चीजों को ऑब्जर्व करते हैं। तो हम कह सकते हैं कि साहित्य सिर्फ रटने की चीज नहीं है, लिटरेचर सिर्फ समझने की चीज नहीं है, समझने के साथ साथ लाइफ में अप्लाई करने के लिए भी होती है। और जो कि जवाहरलाल नेहरू ने अपनी लाइफ में अप्लाई किया, उसको अपने बातों में लिखा और आज हम उनको पढ़ पा रहे हैं।
And a public road at some distance, this was not a special privilege for me. ऐसा नहीं था कि सिर्फ इन्हीं को ही दिया गया कि आप स्पेशल आदमी हो, ऐसा कुछ भी नहीं था। वहां पे सबको ये सब चीजें दी गई, सब कुछ बताया गया है ना, और उनको अलाउड था उनके अलावा भी। It was common for all the A B class prisoners at Dehradun. अब देखिए, आपने देखा होगा ट्रेन होती है, एक ट्रेन में भी अलग-अलग क्लासेस होते हैं, स्लीपिंग बर्थ होता है, एक एसी का अलग होता है। तो वैसे ही वहां पे भी ना श्रेणियां होती थी, लेकिन ये नहीं कि उनके लिए स्पेशल श्रेणियां हैं। एबीसी कभी-कभी ऐसा होता है कि एबीसी मतलब बद से बदतर, बद से बदतर तक जाती हैं वहां की प्रिजन्स, ऐसा नहीं है। तो यहाँ पर यही बात बता रहे हैं कि एबीसी जो ये प्रिजन्स है, अलग-अलग छोटी-छोटी जो जेल्स होती हैं जहां पे उनको रखा जाता है, तो उन सब के लिए ये जो प्रिविलेज था वो था। ऐसा नहीं है कि किसी को अलाउ है किसी को नहीं। अब देखिए, विद इन द कंपाउंड, परिसर के ही भीतर, within but outside the gaol wall, लेकिन जो गाउल वॉल्स थी उसके आउटसाइड, जेल की दीवारों के आउटसाइड, लाइक इसे परिसर हो गया और ये जेल की दीवारें होगी, तो उसके बाहर side there was another small building, तो वहीं पर एक और छोटी सी बिल्डिंग थी, ठीक है, और उसको हम क्या कहते थे, यूरोपियन लॉकअप कहते थे। अब देखिए, ऐसा नहीं होता कि जेल में कुछ ही लोगों को, भारतीय लोगों को ही कैद किया जाएगा, अलग-अलग जेलें होती हैं, ठीक है। ब्रिटिशर्स हमारे देश में आए, उन्होंने बहुत लूटा हमें, बहुत परेशान किया, लेकिन ऐसा नहीं है जो गलत होता है गलत व्यक्ति को सजा तो मिलती ही है। तो वहीं पे दूसरी एक और जेल थी जो कि यूरोपियन लॉकअप के नाम से जानी जाती थी। This had no enclosing wall. अब ये इंक्लोजिंग क्या होता है इस वर्ड का, अब देखिए क्लोज मतलब आजू बाजू आना, थोड़ा जुड़ना, ठीक है। अब इनक्लोजिंग, अब यहां पे हम इसको समझते हैं ये कहना क्या चाह रहा है। Enclosing to surround something with a wall, fence etcetera, यानी कोई भी चीज को सराउंड करना, क्या करना, सराउंड करना विथ अ वॉल, कोई भी दीवार के द्वारा। अब जैसे कि फॉर एन एग्जांपल कोई अखाड़ा है, ठीक है, और अखाड़े के आजू बाजू आजू बाजू एक फेंस बनाई गई, तो ये अखाड़ा क्या है, ये हो गया हमारा फेंस से इंक्लोज हो गया इस तरह से, ठीक है। To put one thing inside another. अब यहां पर हम आगे बढ़ते हैं। Now this had no enclosing wall, लेकिन यहां पर कोई ऐसी इंक्लोजिंग वॉल नहीं थी, इन लोगों को इंक्लोज करके रखा था लेकिन इन लोगों को करके नहीं रखा गया। And a person inside the cell could have a fine view of the mountains. और यहाँ पर क्या है, जो लोग यहाँ पर रहते थे ना, देख, at a person inside the cell wall could, तो यहाँ के रहने वाले लोग क्या कर सकते हैं, एक फाइन यानी बहुत अच्छा सा माउंटेन का व्यू देख पाते थे। कितनी अच्छी बात है कि वो माउंटेन को देख पा रहे हैं। शायद यहाँ पर उनको जवाहरलाल नेहरू को थोड़ी ईर्ष्या हुई होगी उनसे, होता ही है, स्वाभाविक है। तो लाइफ आउटसाइड यूरोपियन कन्विक्ट्स, अब कन्विक्ट्स का मतलब क्या होता है, कन्विक्ट, ठीक है। अब आप कन्विक्ट वर्ड से हमेशा लिटरेचर जब भी इंग्लिश पढ़ते हैं तो ये वर्ड हमेशा आता है और आप सोचते होंगे कि मैं बार-बार वर्ड्स पे इतना फोकस क्यों कर रहा हूँ। वर्ड्स पे फोकस करने का सबसे महत्वपूर्ण रीजन ये है क्योंकि यही वर्ड अगर आपको अभी याद रहेगा तो आगे चलकर भी आप इसको बहुत अच्छे तरीके से कैच कर पाएंगे अगले प्रोज में। तो कन्विक्ट्स का मतलब होता है क्रिमिनल। अब जवाहरलाल नेहरू क्रिमिनल नहीं थे, देशभक्ति के कारण उनको अरेस्ट कर लिया गया, कुछ आंदोलन किए, लेकिन कुछ कन्विक्ट्स ऐसे होते हैं, कुलप्रिट्स होते हैं, है ना, जो लोग कुछ गलत काम करते हैं उनको भी जेल में रखा जाता है। तो ये यूरोपियन लॉकअप उन्हीं लोगों के लिए थी, है ना। And other kept here were also allowed to walk in front of the gaol gate every morning and evening. और ये प्रिविलेज उन लोगों को भी दिया गया था कि वो लोग क्या करें, वहां पे आएं, जाएं और घूमे फिरें सो याद तक। Only a prisoner who has been confined. अब कंफाइंड से क्या वर्ड मतलब निकलता है, टू लिमिट। अगर मैं किसी चीज को लिमिट कर दूं भाई कि इतने से ज्यादा आपको ये काम नहीं करना है, लिमिट हो गई, तो ये लिमिट रहेगी ना, आप इसको क्रॉस नहीं कर सकते। तो यहां पर भी क्या कह रहे हैं वो, आप एक इमेजिनेशन कर सकते हैं इस वर्ड का, कंफाइंड, लाइक इतने गहरे में आपको रहना है, इसके बाहर नहीं जाना, ठीक है। तो ये चीज है। तो only a prisoner who has been confined for long behind high walls can appreciate the extraordinary psychological value of this outside walk and open views. Like अब यहाँ पर वो एक तरह से यही कहना चाह रहे हैं, मान लो कि ऐसा व्यक्ति है जिसको बहुत ज़्यादा लाइक लिमिट में रख दिया हो प्रिजन में, तो वही व्यक्ति जो है लाइक अगर ये हो गया ना, प्यासे को पानी मिल जाए तो उसको कितनी अच्छा लगेगा, स्वाभाविक बात यहीं पर आ रही है, ठीक है। तो behind the high walls can appreciate, तो वही व्यक्ति जो है वो क्या करेगा, अप्रिशिएट करेगा किसको, extraordinary psychological value of these outside walks and open views. यानी वो जब देखेगा तो उसको फील होगा कि कितना इंपॉर्टेंस है बाहर जाना, लॉकअप के अंदर रहना तो आदमी क्या करेगा, कितने समय तक रहेगा, लेकिन जो बाहर जाएगा फिजिकल सराउंडिंग से कॉन्टेक्ट करेगा तो उसको बहुत बहुत अच्छा महसूस होगा। I loved these outings. भाई जवाहरलाल नेहरू को ये आउटिंग्स बहुत बहुत अच्छी लगती थी और हर किसी को लगेंगी ही। And I did not give them, अगर इनकी जगह कोई पंछी होता तो वो तो उड़ जाता, लेकिन वो वहीं पे थे, वो पंछी तो है नहीं, लेकिन आज भी उनकी व्याख्याएं जो हैं वो उड़ रही हैं, उनको सब पढ़ रहे हैं। So I did not give them up even during the monsoon when the rain came down for days in torrents and I had to walk in ankle deep of waters. अब देखिए यहाँ पर वो क्या कह रहे हैं कि जो इलाका होता था, जो टॉरेंट्स होता था, है ना, जब रेन आती थी तो ऐसा नहीं है कि मानसून का समय आ गया हो, ठीक है, मानसून के समय आने पर भी वो रुक जाते थे, वो मानसून के समय आने पर भी क्या करते थे, वॉक करते थे, क्योंकि ये एक ही कारण था जो उनको खुश करता था, नेचर से जोड़ता था।
I would have welcomed the outing in any place, but the sight of the towering Himalaya nearby was an added joy which went a long way to removing the weariness of a prison. अब देखिए टावरिंग का मतलब क्या होता है, ये पहाड़ है, ठीक है, और ये एक और पहाड़ है। अब देखिए ये पहाड़ टावरिंग मतलब कितना बड़ा है, कितना बड़ा हिमालय है। तो यहाँ हिमालय की बात हो रही, एक छोटी सी काल कोठरी में बैठकर आदमी देखेगा तो वो देखेगा ना कितना बड़ा हिमालय है। So I would, I would have welcome the outing in any place. मैं तो बहुत खुश होता हूँ कि मैं इन चीज़ों को देखता हूँ। और आई कौन है? जवाहरलाल नेहरू। मैंने आपको पहले ही बताया है ये एक ऑटोबायोग्राफी है। And but the sight of the towering Himalayas nearby was added joy which went a long way to removing the weariness of prison. यानी अब जब उन बड़े-बड़े हिमालयों को देखोगे, पर्वतों को देखोगे जो बहुत छू रहे हैं आसमान को, तो क्या होगा, आपके अंदर एक खुशी की भावना आ जाएगी और जो हमेशा रहेगी। अब प्रिजन में रहकर तो आदमी क्या होता है, थक ही जाता है, उसको करना ही क्या है। अगर किसी आदमी को दिन भर हम कमरे में रख दे बंद करके तो वो करेगा क्या, लेकिन अगर उसको कुछ देखने मिल जाए आजू बाजू तो थोड़ा कुछ तो होगा वो, ठीक है। It was my good fortune that during the long period when I had no interviews and when for many months I was quite alone, I could gaze. Gaze का मतलब होता है देखना। मैंने यहाँ पे दो आंखें बना दी हैं, ठीक है, देखना मतलब होता है इसका। I could gaze at these mountains that I loved, है ना। It was my good fortune. अब fortune मतलब अब मेरा बहुत अच्छी खुशकिस्मती थी। फॉर्च्यून का मतलब मेरी बहुत अच्छी खुशकिस्मती थी that during the long period, यानी इतने लंबे समय तक, साढ़े चौदह महीने तक वहां पे रहना, है ना, इतने समय तक रहना उनके लिए तो बहुत बड़ी बात है। कौन रहता है, दो दिन भी जेल में कोई नहीं रह सकता, तो ये तो एक शांत करने वाली स्थिति आ गई उनके लिए। So it was my good fortune that during the long period when I had no interviews, जब कोई इंटरव्यूज नहीं थे, एंड लाइक क्या होता था, इन लोगों, ये लोग बड़ी बड़ी हस्तियां थीं, तो इन लोगों को ना लोग देखने आते थे, इनकी इंटरव्यू लेते थे कि अरे जवाहरलाल नेहरू जी क्या हुआ, आप इस जेल में क्यों आए, आपने कुछ प्रकाशित किया, कोई किताब लिखी, तो ये सारी जानकारी इंटरव्यू में लिया जाता था। सोचिए अब आप, उनको भी वो हैंडल करते थे। एंड व्हेन फॉर, तो इन सभी धक्का मुक्की, इन सभी चीज़ों को छोड़ के, इनको हटा के, and when for few months I was quite alone, तो जब मैं अकेला होता था, थोड़ा शांत होता था, I could gaze at these mountains that I love, और मैं क्या करता था, इनको देखता था, दूर से एहसास लेता था, समझता था।
और उनसे प्यार करता था। I could not see the mountains from my cell but my mind was full of them. अब यहाँ पे वो क्या कहते हैं, I could not see the mountains, मैं माउंटेन्स को नहीं देखा। लाइक, लाइक यहाँ पे जो सेंटेंस का जो स्ट्रक्चर है उसको समझिए, क्या कहना चाह रहे हैं। I could not see the mountains from my cell, लेकिन मैं अपने सेल से नहीं देख पाता था, but my mind was full of them, लेकिन मेरा मन जो था वो पूरा वहीं लगा रहता था। अब देखिए यहाँ पर बात होती है आदमी की विचारधारा, ऑब्जर्वेशन, समझना और नेचर के प्रति लगाव। ऐसा नहीं है कि नेचर हमसे अलग है। अगर आपने किसी माउंटेन को देखा है, ऑब्जर्व किया है, तो कहीं ना कहीं वो आपके माइंड में है और आप उसके द्वारा भी उसका अनुभव कर सकते हैं। ठीक है। I was ever conscious of their nearness and a secret intimacy seemed to grow between us. मैं और ज्यादा कॉन्शियस हो गया, कॉन्शियस हो गया। अब देखिए चैतन्य हो गया, है ना, आप समझते हैं चैतन्य शब्द, चैतन्य हो गया, है ना। I was ever Chaitanya of their nearness, मतलब इतना चैतन्य, इतना कॉन्शियस हो गया मैं कि वो मेरे पास है, नियर है। एंड अ सीक्रेट इंटीमेसी, और एक बड़ी गुप्त इंटीमेसी। इंटीमेसी का मतलब होता है क्लोजनेस, कोई भी चीज से जुड़ाव होना। तो उनके साथ क्या हुआ, एक सीक्रेट इंटीमेसी हो गई, एक जो गुप्त जुड़ाव हो गया। Seem to grow between us, और ऐसा लगा कि वो मेरे बीच में बढ़ता जा रहा है। यहाँ एक छोटी सी पोम है। अब आपको तो पता ही होगा कि हमने स्टार्टिंग में डिस्कस किया था कि पोइट्री प्रोज क्यों है, ये इसीलिए है कि कहीं ना कहीं यहाँ पे पोम्स को भी देखने को मिलता है, उन्होंने पोम्स भी लिखी हैं। Flocks of birds have flown high and away. अब फ्लॉक्स ऑफ बर्ड, अब देखिए झुंड होता है बर्ड्स का, उसको हम फ्लॉक्स ऑफ बर्ड्स कहेंगे। है फ्लोन हाई एंड अब जो उड़ चुकी हैं आकाश में। अब देखिए यहाँ ये कहीं ना कहीं पोइट्री के द्वारा बता रहे हैं कि मैं जेल के अंदर बैठा हुआ हूँ, लेकिन मेरी जो इमेजिनेशन पावर है वो कितनी तीव्र गति से चल रही है, जो पोइट्री के माध्यम से यहाँ पे प्रक्षालित हो रही है। Flocks of birds have flown high and away, a solitary drift. Solitary का मतलब होता है एकांत और ड्रिफ्ट का मतलब होता है बहाव ऑफ क्लाउड टू, जहां बर्ड्स उड़ रही हैं। ये इमेजिन करिए आप भी बैठे बैठे मेरे साथ कि वो उड़ रहे हैं पूरे पक्षियां, और साथ ही साथ जो पहाड़, जो पहाड़ों के आजू बाजू से जो हमारे क्लाउड्स निकलते हैं वो भी धीरे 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 सरक रहे हैं। अगर आपने मेघदूत नाम की कालिदास की बहुत अच्छी रचना है उसको पढ़ा होगा तो आप उसको भी यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हैं, जो कि संस्कृत के एक महाकाव्य का भाग है। तो and I sit alone with Ching Ting peak. अब यहाँ पे चिंग टिंग पीक की बात आ रही है, लाइक है ना, चिंग टिंग पीक एक पीक का नाम है। Towering beyond we never grow tired of each other the mountain and I. तो कहीं कहीं कुछ पोएट्रीज वो खुद लिखते हैं, कुछ पोएट्रीज वो कोट करते हैं, ठीक है।
तो यहाँ पे हो सकता है उन्होंने कोट भी किया हो किसी की पोएट के बारे की पोएट्री को और खुद की पोएट्री भी ऐड की हो। तो यहाँ पे वो देख रहे हैं towering beyond we never grow tired, like उनको देखकर मैं कभी नहीं थकता। तो आपने एक चीज नोटिस की होगी अभी तक कि हर एक पैराग्राफ में जब हम नीचे तक आते जा रहे हैं सिलेबस में, जब हम कोर्स कवर कर रहे हैं चैप्टर वन, तो पहले वो जीव जंतुओं की बात कर रहे हैं, ठीक है, उसके बाद जीव जंतुओं की बात करते करते वो धीरे धीरे नेचर की ओर आ रहे हैं और वो प्रॉपरली नेचर की ओर आ गए हैं। यानी माउंटेन तो एक नेचर का भाग है ही, तो एनिमल और नेचर, नेचुरल रिसोर्सेज के कितने अच्छे से यहाँ पे डिस्क्रिप्शन हो रहा है, ये बहुत बढ़िया है। I am afraid I can not say with the poet Li Ta I Po, यहाँ पे एक पोएट का उन्होंने रेफरेंस दिया है। I am afraid, मैं तो बहुत डरा हुआ हूँ, I can not से विद, <laughs> मैं पोएट के द्वारा सहमत हूँ या नहीं मुझे नहीं पता, लेकिन मैं उनके द्वारा एकदम भी सहमति नहीं दे सकता। Like that I never grew weary, like मैं ज़्यादा थकता नहीं हूँ। अब स्वाभाविक इतनी सारी उन्होंने कहानियाँ लिखी, इतना लिखा, इतना समझा, तो वो थके तो बिल्कुल भी नहीं होंगे। Even of the mountain, but that was a rare experience, and as a rule I found a great comfort in its proximity. और इसीलिए जब माउंटेन्स के आसपास जब मैं निकटता में होता हूँ तो मेरे को एक अतुलनीय शांति की प्राप्ति होती है, जो कि अत्यंत आवश्यक बात है। इट्स सॉलिडिटी, सॉलिडिटी का मतलब होता है घनता, ठोसपन कहते हैं उसको। And calm looked down upon me with the wisdom of million years and mocked at my varying mood and soothed my mind. Its solidity, जो उसकी ठोसपन है, जो कठोरता है और जो उसका शांत दिखना है। लाइक आप पढ़ेंगे, लाइक एक संस्कृत में श्लोक है नागाधि राजा, लाइक इतने स्टार्टिंग में इतने प्यार से कालिदास ने बताया है, हिमालय का वर्णन किया है। हम इतना डीप नहीं जाएँगे, अपने चैप्टर से आगे नहीं जाएँगे, लेकिन आप उसको कनेक्ट कर सकते हैं क्योंकि hindi medium की बुक में कालिदास का रोल बहुत बड़ा होता है और आपने कालिदास के बारे में पढ़ा होगा। तो आप कभी टाइम निकले तो मेघदूत को एक बार जरूर पढ़िएगा, जहां पे माउंटेन्स को लेकर बहुत प्यारा विवरण मिलता है। काम लुक डाउन मी, तो मुझे शांत कर देते हैं, with the wisdom of a million years, like इतने सालों से वो वहां पर हैं, and mocked at my varying moods and soothed. Like मेरे साथ क्या होता है, मैं यहाँ पे बैठा हुआ हूँ प्रिजन में, तो कहीं ना कहीं वो क्या करते हैं, मेक फन, लाइक मेरा मजाक उड़ाते हैं। मजाक नहीं, इन द सेंस वो एक पर्सनिफाई कर रहे हैं माउंटेन्स को कि कहीं ना कहीं इतने ठोस हैं, इतने सालों से बैठे हैं और वो मेरे को देख रहे हैं कि ये भारत की आज़ादी के लिए यहाँ पर आया है और लाइक आज़ादी के कारण इसको यहाँ पे डाल दिया गया है इनको। तो इस विषय को लेकर भी कहीं ना कहीं वो बहुत ज़्यादा मॉक करते होंगे। और माय माइंड, Spring was very pleasant in Dehradun. अब वो यहाँ पर आते हैं अगले सेक्शन में जहाँ पैराग्राफ में बताते हैं स्प्रिंग वाज वेरी प्लेजेंट, मतलब बहुत अच्छी थी in Dehradun, and it was far longer one than in the plains below. Like जो प्लेन से जो नीचे का हिस्सा था वहाँ से तो वो बहुत ज़्यादा लंबे समय तक चलते थे। The winter had denuded almost all the trees. अब देखिए विंटर जो है, विंटर के बारे में भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमको समझनी है, ठीक है। एक पीबी शैले जी ने एक पोम लिखी है टू द स्काईलार्क, और इसके अलावा भी विंटर्स के रिगार्डिंग बहुत सारी पोम्स हैं जहाँ विंटर को बहुत ज़्यादा रोल प्ले, जिसका बहुत बड़ा रोल प्ले होता है पोम में या प्रोज में। तो विंटर क्या है, विंटर क्या करती है, डिन्यूड करती है, रिमूव कर देती है। जब बहुत तेज़ हवा चलेगी तो स्वाभाविक है कि जो पेड़ के पत्ते हैं वो हवा के रेशेस में आने में गिर जाएंगे, टूट जाएंगे, ठीक है। तो all the trees of the leaves and they stood naked and bare. Like naked का मतलब विदाउट क्लोथ। अब देखिए, अब एक पेड़ के अगर पूरे वो निकल जाएंगे तो वो बिना क्लोथ के ही दिखेगा, उसके क्लोथ तो होंगे नहीं, वो नेकेड होगा, ठीक है, निवस्त्र होगा। और निवस्त्र अवस्था जो है वो यहाँ पर इस तरह आप समझ सकते हैं नेकेड से यूज होती है। बेयर मतलब खाली, कुछ भी नहीं। Even for magnificent peepal trees which stood in front of the Gaol gate, और यहाँ तक कि जो बहुत भव्य, इंप्रेसिव एंड अट्रैक्टिव जो भव्य पीपल की ट्रीज होती हैं वो भी यहाँ पर हैं, which stood in front of the Gaol gate, जो कहाँ पे खड़ी हैं, हमारे प्रिजन के पास खड़ी हैं। Much to my surprise drop nearly all their leaves, और यहाँ पे मेरे सरप्राइज के लिए क्या होता है कि मैं यहाँ पर देख पाता हूँ कि सारी लीव्स जो हैं वो गिर गई हैं। Gaunt and cheerless they stood, ऐसा लगता है वो भूखे प्यासे खड़ी हैं, उनमें कोई खुशी नहीं है, चीयरलेस हैं। And till the spring air warmed them up again, और जब वापस से स्प्रिंग आ जाता है तो वापस से अपने आप को चुस्त कर लेती हैं, वार्म्ड कर लेती हैं। And sent a message of life to their innermost cells, और वो जहां हम रहते हैं जो सेल्स है वहां पर भी हमको एक इंफॉर्मेशन प्राप्त हो जाती है। Sent a message to life to their innermost cell, और यहाँ पे जो उनकी इनरमोस्ट सेल हैं, जो वहाँ पे वो रहते हैं, जो भावना है, इनरमोस्ट सेल तक भी वो पहुंच जाती है। और इसी के साथ आगे बढ़ते हैं हम। Suddenly there was a stir both in the peoples and to their trees. तो क्या हुआ अचानक, लाइक सडनली अचानक there was a stir both in the people. अब देखिए यहाँ थोड़ा सा आप देख पाएंगे कि जो प्रोज है वो थोड़ा लैंग्वेज टफ हो रहा है, आपको इस पे भी फोकस करना होगा कि कैसे हमको उन पैरास को कनेक्ट करना है। इसके पहले माउंटेन्स की ब्यूटी बताई, स्प्रिंग्स के बारे में बताया कि कैसे ठंड में सब कुछ झड़ जाता है, लेकिन जैसी स्प्रिंग आती सब कुछ कवर होने लगता है। तो क्या होता है, जैसी स्प्रिंग आने लगती है तो suddenly there was a stir both in the peepals and the other tree. यहाँ पे पीपल ट्री के बारे में बताया गया है कि एक हलचल होने लगती है, वो हिलने लगती हैं। And an air of mystery surrounded them as a secret operation going to behind the scene. अब जैसी वसंत का माहौल आता है तो क्या होगा, कहीं ना कहीं यहाँ पर ये होता है कि उसकी तैयारियां चालू हो जाती हैं, चीज़ों को जुड़ाव चालू हो जाता है, एक सीक्रेट ऑपरेशन चालू हो जाता है, है ना। तैयारियों के साथ साथ हम देख सकते हैं कि सीन के पीछे डिस्कशन होने लगता है। लाइक ये सब कुछ इमेजिनरी पार्ट है जो जुड़ रहा है यहाँ पे। आई वुड बी स्टार्टल्ड। अब देखिए स्टार्टल्ड, अब ये आ गई आपकी वोकेबलरी, है ना। स्टार्टल्ड, स्टार्टल्ड का मतलब होता है एस्टोनिश्ड। ये मैंने आपके लिए वर्ड अलग से चुना है बिकॉज इसका एग्जैक्ट मीनिंग यहाँ पे यही आता है, ठीक है। तो आप कंफ्यूज मत होइएगा कि बुक के पीछे वोकेबलरी में अलग दिया है, यहाँ पे क्यों अलग दिया है। बहुत सारे सिनोनिम्स होते हैं जो एक दूसरे से मिलके बनते हैं, तो उनको हमको समझना है कि यहाँ पे आई वुड बी स्टार्टल्ड, मैं इतना ज़्यादा आश्चर्यचकित हो गया to find little bits of green peeping, यानी उन हरो भरी पत्तियों के बीच में से भी कहीं ना कहीं कुछ झांक रहा है, out of all over them, यानी कहीं ना कहीं कुछ झांका दुखी तो हो ही रही है। It was a gay and cheering sight. अब देखिए आपने पहला पैराग्राफ में देखा कि कैसे विंटर आती है तो सब कुछ उदास हो जाता है, चीयरलेस हो जाता है, लेकिन जैसे ही हमारी स्प्रिंग आती है तो क्या होता है, सब जगह खुशनुमा हो जाता है, है ना। And cheering sight, and then very rapidly the leaves would come out in their millions and glisten in the sunlight and play about in the breeze. तो एक आप देख सकते हैं कि अपोजिट चीजें हैं यहाँ पर, स्टार्टिंग में विंटर और कैसे स्प्रिंग की ओर जवाहरलाल नेहरू अपने शब्दों के द्वारा आगे बढ़ते जा रहे हैं। उन्होंने विंटर के बारे में बताया, अब स्प्रिंग के बारे में बता रहे हैं और ये कह रहे हैं कि and then very rapidly the leaves would come out in their millions, like इतनी सारी मिलियंस में लीव्स उगने लग जाएंगी क्योंकि सूरज की किरणें आ रही हैं। And glisten in the sunlight, glisten मतलब शाइन, लाइक ये आ गया हमारा पेड़, ठीक है, ये हमारी पेड़ में बहुत सारी पत्तियां आ रही हैं, अब सनलाइट पड़ रहा है उस पर, तो क्या होगी, जो लीव्स होंगी सनलाइट से क्या होंगी, चमकेंगी। तो वसंत की खासियत ही यह है कि जब कभी भी लाइट्स पड़ती हैं तो एक अलग ही माहौल जो है वो आपको देखने को मिलता है। और यहाँ पे जवाहरलाल नेहरू जी ने इसको बनाया है, अपनी इसको डिस्क्राइब किया है अपनी लाइनों के द्वारा, जो कि बहुत बहुत खूबसूरत है। In the sunlight and play about in the breeze, और थोड़ी थोड़ी हवाओं में भी क्या होता है, वो खिलने लगती है, प्ले करने लगती है।
How wonderful is the sudden change from bud to leaf. अब बड टू लीफ, अब बड, आप भी कभी छोटे बच्चे हुआ करते होंगे और अब आप बड़े हो गए, इलेवेंथ में आ गए, अब भाई आप नाइन टेंथ में थे तो आपने देखा होगा कि हमारी प्रोज कितनी इजी है, हम तो रीड कर लेते हैं। लेकिन अब देखिए कि प्रोज कितनी टफ होती जा रही है, वोकेबलरी कितनी बढ़ती जा रही है। तो क्यों ना आप भी अब एडल्ट हो रहे हैं ना, आप बढ़ते जा रहे हैं तो आपके साथ कठिनाइयाँ भी बढ़ेंगी, चैलेंजेस भी बढ़ेगा। वैसे ही बर्ड टू लीफ यानी एक छोटे से जो गुच्छा है, एक बर्ड होती है छोटी सी लीफ की जो उगती है, अब वो लीफ बन रही है, तो उसमें कितना बड़ा बदलाव आ रहा है। तो इन दो पैराग्राफ्स में हमने देखा कि किस तरह से जवाहरलाल नेहरू जो हैं वो ये बता रहे हैं महत्व नेचर का। तो ओवरऑल तो इसी के साथ हो चुका है हमारे चैप्टर वन का पार्ट वन ओवर। आप कनेक्टेड रहिए, हम डिस्कस करेंगे पार्ट टू के बारे में भी। और चलिए एक और नजर हम मारते हैं हमारे टॉप कोर्सेज पे। जैसे कि आप सभी को पता है कि हमारे यहाँ पे सीबीएसई, एनटीएसई, ओलंपियाड, सीयूईटी और स्पोकन इंग्लिश, इन सभी के कोर्सेज अवेलेबल हैं इंग्लिश मीडियम और hindi medium दोनों में। साथ ही अभी यूपी बोर्ड और bihar board की भी कोर्सेज अवेलेबल हो रहे हैं। और अगर आप चाहते हैं और डिटेल में पढ़ाई करना तो आप हमारी Link पे जाकर चेक कर सकते हैं, वहां बुक्स और ई बुक्स अवेलेबल हैं, जहां आपको हमेशा 100% फ्री ऑफ कॉस्ट एजुकेशन मिलती है। और इसके अलावा आप चाहें तो इस कंटेंट को शेयर भी कर सकते हैं। ओके, और इसी के साथ आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।